आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आपका प्रश्न है, कुछ औषधियाँ अपने कोलाइडी रूप में अधिक प्रभावी होती हैं, इसका कारण है। पहले विकल्प में दे रखा है हमें, इनमें आवेशित कोलाइडी कण उपस्थित होते हैं। दूसरे विकल्प में दे रखा है बृहद सतही क्षेत्र एवं आसान स्वांगीकरण। तीसरे विकल्प में दे रखा है रक्त में औषधि का अवक्षेपण। चौथे विकल्प में दे रखा है औषधि का कोलाइडी समावेशन रूप में स्थायीकरण। तो चलिए इस प्रश्न को हल करते हैं। तो दोस्तों, कुछ औषधियाँ जो हैं, दवाइयाँ जो हैं, वो कोलाइडी अवस्था में ही प्रयोग की जाती हैं और उसी अवस्था में अधिक असरकारी होती हैं। इसका क्या कारण है? कोलाइडी अवस्था में जो कण हो जाते हैं, जैसे कोई भी दवाई है, अगर आप कोलाइडी अवस्था में उसको ले रहे हैं, औषधि को ग्रहण कर रहे हैं, तो उस समय उसके कणों की का आकार कोलाइडी कणों के समान होगा और इसकी वजह से इसके कणों का आकार कोलाइडी कणों की से मिलता जुलता होता है। इस वजह से दवाइयों के कणों का आकार क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, बड़ा बड़ा होता है, जिसकी वजह से क्या होगा, अधिक से अधिक सतह क्षेत्रफल यहाँ पे उपलब्ध रहेगा। जितना बड़ा कण होगा उतना ही बड़ा सतह क्षेत्रफल रहेगा, ठीक है। तो कोलाइडी अवस्था में क्या होता है, कोलाइडी अवस्था ऐसी अवस्था है जिसमें क्या होगा कि दवाइयों का, दवाइयों के कण का जो औषधि है उसके कण का जो सतह क्षेत्रफल है वो अधिक होता है, जिसकी वजह से क्या होगा, यह किसी अन्य पदार्थ के, जैसे हमारे शरीर में जहाँ पर भी आवश्यकता है, जैसे हमारे शरीर में क्या है, हाथ में कहीं दर्द हो रहा है, हमने ऐसी दवाई खा ली जो कोलाइडी अवस्था में है, तो इस ये क्या करेगी दोस्तों, अब हाथ जहाँ पे भी दर्द हो रहा है वहाँ तक पहुँचने के लिए, इस दवाई को पहुँचाने के लिए भी की भी आवश्यकता होगी। तो ये, ये जो कण है ये क्या करेगा, हमारे ब्लड में जैसे हीमोग्लोबिन है, तो हीमोग्लोबिन के जो कण है उससे ये जुड़ जाएगा, उससे जुड़ेगा, तो इस या ये क्या करेगा, तो हीमोग्लोबिन के कण हीमोग्लोबिन के साथ इस प्रकार से बंध बना लेगा या फिर हीमोग्लोबिन के ऊपर जाके चिपक जाएगा। तो ऐसा करने के लिए आवश्यकता क्या है भाई, पृष्ठ क्षेत्रफल अधिक होना चाहिए ना, तभी तो ये आसानी से जुड़ पाएगा किसी भी अन्य कण से या अन्य पदार्थ के कण से, ठीक है। और जब ये इस प्रकार से जुड़ जाएगा तो हीमोग्लोबिन, हमें पता है खून का संचार हो ही रहा है हमारे शरीर में, तो जहाँ पे भी आवश्यकता होगी वहां पे जैसे ही रक्त पहुंचेगा तो रक्त से ये अलग हो जाएगा, ये जो औषधीय कण है, और फिर वहां पे ये अपना कार्य पूरी तरीके से आसानी से कर देगा। तो क्या मुख्य कारण हुआ दोस्तों, बृहद सतह क्षेत्र और आसान समावेशन। समावेशन मतलब आसानी से घुल मिल जाना, ठीक है, आसानी से घुल जाना या आसानी से मिल जाना, ठीक है। तो इस वजह से कोलाइडी अवस्था में औषधियां अधिक उपयोगी होती हैं। तो यहाँ पे इसको मैं लिख दे रहा हूँ। तो कुछ औषधियां अपने कोलाइडी रूप में अधिक प्रभावी होती हैं, इसका कारण है कि इस रूप में बृहती सतही क्षेत्र एवं आसान स्वांगीकरण। ये हमारे प्रश्न का उत्तर है। विकल्प देखते हैं। पहले विकल्प में दे रखा है इनमें आवेशित कोलाइडी कण उपस्थित होते हैं, ये गलत है। दूसरे विकल्प में दे रखा है बृहती सतही क्षेत्र एवं आसान स्वांगीकरण, ये बिल्कुल सही विकल्प है, दूसरा विकल्प, ठीक है। तीसरे विकल्प में दे रखा है रक्त में औषधि का अवक्षेपण, ये गलत है। चौथे विकल्प में दे रखा है औषध का कोलाइडी समावेशन रूप में स्थायीकरण, ये भी गलत विकल्प है। तो आशा करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।